Big fight में आज का सवाल है, क्या हम महिलाओं के नारीत्व पर चोट कर रहे हैं? आप हमें इस पर अपनी राय दे सकते हैं, जो हम शो के अंत में दिखाएँगे। Big fight में आज का सवाल आपने नोट कर लिया, कार्यक्रम के अंत में उसे दिखाया जाएगा। आप अपना जवाब हमें ज़रूर भेजें। तो हम चर्चा कर रहे थे सुविधा के नियमों का। इसमें मैं ये जिक्र करना चाहूँगी कि भूमाता ब्रिगेड की जो अध्यक्ष हैं तृप्ति देसाई, उन्होंने अभी 26 जनवरी के लिए एक ऐलान किया था, क्योंकि जो पिछला एपिसोड हुआ उसको लेकर महिलाएं काफ़ी आक्रोशित थीं। 26 जनवरी को सैकड़ों की संख्या में महिलाओं ने ये निर्णय लिया था कि शनि मंदिर पे जाएंगे और वहाँ पे पूजा अर्चना करेंगी, लेकिन इसके लिए वहाँ पर उनको जाने की अनुमति नहीं दी गई। इसके अलावा एक उन्होंने विचार ये किया कि अगर सड़क मार्ग से जाना हमारे लिए प्रतिबंधित है तो हम हेलीकॉप्टर से जाएंगे और रस्सी के माध्यम से उतरेंगे। लेकिन इतनी हास्यास्पद बात यह है कि उनको हेलीकॉप्टर भी रेंट पे नहीं दिया गया, वो सिर्फ इसलिए कि वो शनि मंदिर तक नहीं पहुंच पाए। तो उनको रोकने का हर संभव प्रयास किया जा रहा है और सुनकर हंसी के अलावा कुछ नहीं आती कि इतनी छोटी चीज़ को इतना बड़ा इशू बना रखा है मंदिर प्रशासन ने। और उनको रोकने के लिए जब उन्होंने महिला वॉलंटियर्स का प्रयोग किया, 2000 महिलाएं खड़ी की। इसमें एक बू मुझे आती है महिला को महिला के विरोध में खड़े करने की। इसके अलावा आप देखें अनीता शेट्टी को जब उन्होंने ट्रस्ट का अध्यक्ष बनाया, वो भी क्या है, वो भी उस मंदिर के ट्रस्टीज हैं, उनके परिवार की महिला है, उसको कठपुतली की तरह खड़ा कर दिया गया ताकि वो उनकी ही बात को आगे रखे। वो किसी महिला का प्रतिनिधित्व नहीं कर रही है, बल्कि वो उस ट्रस्ट की उसी मानसिकता को आगे बढ़ा रही है जिसका अब तक विरोध होता आया है। तो यहाँ ये कहना बिल्कुल ज़रूरी है कि जो पुरुष आरोप लगाते हैं बार बार कि महिला महिला की दुश्मन है, अंधविश्वास महिलाओं में है, पुरुष इन चीज़ों को दूर भी करना चाहें तो महिलाएं आपस में इन चीज़ों को लेकर इतनी गुथी हुई हैं, इतनी उलझी हुई हैं कि वो इनसे बाहर नहीं निकलना चाहती। लेकिन अभी की घटना, ताज़ा घटना इस बात का प्रमाण है कि महिला निकलना तो चाहती है, पुरुष निकलने नहीं देता, क्योंकि नियम पुरुष बनाते हैं, नियम कायदे उनके द्वारा आरोपित हैं, माध्यम माध्यम महिलाएं हैं और महिला के माध्यम से महिला को रोकने का, महिला को प्रतिबंधित करने का और महिला की बुद्धि को जाम करने का ये प्रयास करते हैं। वो आगे ना खुले, ना सोचे, उसका बौद्धिक विकास नहीं हो, वो साइंटिफिक तरीके से नहीं सोचे। अब अगर हम छोटी सी बात करें कि हम क्यों ग्रहों को पूजते हैं, क्यों नक्षत्र को पूजते हैं, क्यों ब्रह्मांड को पूजते हैं, इसलिए पूजते हैं कि वो शक्ति है। ये शक्ति अगर सूर्य नहीं है तो जीवन नहीं है।
अगर इसकी पूजा एक पुरुष कर सकता है तो महिला भी कर सकती है और हमारे अंदर भी शक्ति है, हमारी आत्मा शक्ति है। अगर ये शक्ति खत्म हो जाएगी तो हम नहीं रहेंगे। अगर इन पूजा के अलावा महिला इस शक्ति की खोज में वैज्ञानिक तरीके से अंतरिक्ष में जाती है तो उसे कोई रोक नहीं है। आप देखें कि कितनी हास्यास्पद स्थिति है, वो विदेशी धरा से उड़कर वो अंतरिक्ष में जा रही है और उसी पर शोध कर रही है, उसी चाँद, उसी नक्षत्र, उसी ग्रह, उसी शनि, उसी बृहस्पति पर शोध चल रहा है जिसकी हम पूजा करते हैं, वो वहाँ जाकर शोध कर रही है। आपसे मैं पूछना चाहूँगी वापस प्रतिभा जी कि आपको क्या लगता है ये कितना विरोधाभासी है और हमारी इस छोटी सी आ, आ, सोच को लेकर दुनिया कितना हंस रही है, क्योंकि आज ये मुद्दा सिर्फ हमारे यहाँ महाराष्ट्र का या भारत का नहीं है, ये दुनिया में फैल गया है, लोगों में चर्चा हो रही है। तो क्या आपको लगता है कि ये थोड़ी शर्मनाक सी भी है एक बहस और ये मुद्दा?
अमृता जी, हम इस चीज़ को लेकर के बहुत ही प्राउड फील करते हैं कि हमारा साहित्य, हमारा इतिहास जो ग्रंथों में लिख कर के चला गया है, आज वही अमेरिका, नासा, फ्रांस उस चीज़ को प्रूव कर रहे हैं। अगर हम कहते हैं कि श्री राम ने लंका तक एक पुल बांधा था, तो आज नासा उसको प्रूव करता है कि हाँ, ऐसे पत्थरों को हमने फाइंड आउट किया है समुंदर में, जिससे कि ये साबित हो कि वो श्री राम के काल के हैं। हम ये कहते हैं कि आज धरती से सूरज की जितनी दूरी बताई गई है वो तो हनुमान चालीसा में लिखी गई है। अगर हर एक जो भारतीय संस्कृति का जो दायरा है उसके पीछे अगर कोई साइंटिफिक मापदंड है तो महिलाओं के मंदिर में प्रवेश के पीछे भी कोई ना कोई ऐसा साइंटिफिक लॉजिक होगा। मैं आज ये पूछना चाहती हूँ इस मंच के द्वारा कि आखिर ऐसा क्या वैज्ञानिक कारण आप सामने ला करके दे सकते हैं जो ये इस बात को सपोर्ट करे कि महिलाओं को मंदिर में नहीं जाना चाहिए। अगर हम माथे पे बिंदी लगाते हैं तो हम ये कहते हैं कि यहाँ पे हमारा त्रिनेत्र होता है और उस त्रिनेत्र को शीतल रखने के लिए हम इस पे चंदन या कुमकुम का तिलक लगाते हैं। अगर हम ये कहते हैं कि हम बड़ों के चरण स्पर्श करते हैं तो उनके हमारा जो चरण है उसका जो हमारा अंगूठा है वहाँ से हमारी ज्ञान की जो किरणें हैं वो निकलती हैं और जो छोटे हैं वो बड़ों के इस ज्ञान को चरण स्पर्श के ज़रिए प्राप्त करते हैं। तो अगर किसी ग्रंथ में लिखा भी गया है, क्योंकि हालांकि ये कहीं पे भी लिखा हुआ नहीं है कि महिलाएं किसी मंदिर में ना जाएं, उसके पीछे का कोई साइंटिफिक लॉजिक तो होगा। क्या धर्म के ठेकेदार उस साइंटिफिक लॉजिक को आज के समाज में ये प्रस्तुत कर सकते हैं? अगर ऐसा है तो तो बहुत अच्छा है, सारा विवाद ही खत्म हो जाएगा। लेकिन इसको, इसका विरोध में कि महिलाएं जा सकती हैं मंदिर में, इसके समर्थन में हमारे पास बहुत सारे साइंटिफिक रीजन हैं। हम कहते हैं कि सभी पे एक दुग्धाभिषेक सभी मंदिरों में होता है, तो दुग्ध कहाँ से आता है? दुग्ध गाय से आता है और वो तभी आता है जब गाय माँ बनती है, जब गाय के अपने बच्चे को जन्म देती है। तो जब वो दुग्ध अशुद्ध नहीं है तो उसको जन्म, उसको पैदा करने वाली गाय भी अशुद्ध नहीं है। और क्योंकि गाय माता है, क्योंकि वो भी एक फीमेल, एक महिला समाज में गिनी जाती हैं, तो फिर महिलाएँ कैसे अशुद्ध हो गई? मेरे पास ये रीज़न है। तो अगर धर्म के ठेकेदार अपना कोई रीज़न प्रस्तुत कर सकें तो बात वहीं खत्म हो जाएगी।
निशा सिद्धू जी, मैं आपसे पूछना चाहूँगी, ये महिला के खिलाफ महिला का आ, को खड़ा करने का कोई षड्यंत्र तो नहीं है, या ऐसा लग रहा है कि महिला आगे बढ़ रही है तो इनको किसी न किसी वजह से आ, कुछ न कुछ ऐसा दे दें जिससे उनको आपस में खड़े करके लड़ाएं?
अमृता जी, यहाँ मैं प्रतिभा की बात के साथ ही बात जोड़ना चाहती हूँ। आपने गाय की बात की, गाय के दूध की बात की है, तो गाय का तो मूत्र और गोबर भी हम हर तरह से उसको शुद्ध मान रहे हैं। मूत्र को पीते भी हैं लोग कि ये तो दवा के रूप में हम ले रहे हैं। उसके गोबर को इतना शुद्ध मान लिया, हवन से लेके हर जगह पे उसका इस्तेमाल होता है।
लेकिन यहाँ बात मातृत्व की है, मातृत्व की है।
लेकिन यहाँ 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 महिला को हम किसी रूप में स्वीकार ही नहीं करना चाहते, तो ये विरोधाभासी बातें हैं आपस में। और दूसरी बात, जब मैं औरतों के संघर्ष की बात करती हूँ और संघर्ष के इतिहास की बात करती हूँ, हमको कुछ भी कभी आसानी से नहीं मिला है। वो आप तब से उठा लीजिए जब से दुनिया के विकास का क्रम हुआ, या लोग झुंडों में रहते थे, कबीलों में रहना सीखा हो, तब तब तो मातृ सत्ता थी और कंट्रोल माँ के हाथ में था, नियंत्रण माँ, मा, मा, माता के हाथ में था। एक जमाना वो भी रहा होगा जैसा हम पढ़ते सुनते आए हैं। औरत को और औरत के सामने इस, इस्तेमाल करना कहीं ना कहीं वो षड्यंत्र का हिस्सा है। औरतें नादानी में उसका कई बार पार्ट बन जाती हैं। और जिस संघर्ष की मैं बात करती हूँ तो यहाँ तो वोट देने का अधिकार हो, कपड़े कैसे पहनने चाहिए, कैसे रहना चाहिए, कैसे बोलना चाहिए, घर से बाहर जाएंगी कि नहीं जाएंगी, ये सारे फैसले दूसरे लोग करते हैं। नौकरी करेंगे या नहीं करेंगे, अभी भी बहुत महत्वपूर्ण जो फैसले हैं वो निर्णय लेने का हक भी महिलाओं को नहीं है। अपने घरों के अंदर भी हम ताक झांक करके देख लें तो वो सवाल यहाँ किसी महिला के काजी बनने का हो, सवाल यहाँ पे किसी महिला के मंदिर में प्रवेश करने का या पूजा अर्चना करने का हो, तो मुझे लगता है कि ये तो एक जो सही शब्द किसी साथी ने उठाया था कि धर्म के ठेकेदार, और आपने भी कहा था अपनी बात करते, शुरुआत करते हुए, तो मुझे लगता है ये सचमुच जिन्होंने ठेका ले रखा इस तरह का, वो ऐसी भ्रांतियां भी फैला रहे हैं कि औरत औरतें औरत के सामने उसको कैसे इस्तेमाल किया जाए, एक दूसरे के सामने कैसे खड़ा कर दिया जाए। तो यहाँ कोई विरोध इस तरह का होना ही नहीं चाहिए। पुरुष वो सब कर सकते हैं तो औरतें भी करें, कहाँ दिक्कत है? और अगर औरतें उस मंदिर तक आज दिन तक पंडिताई नहीं कर पाई, वो धार्मिक कर्मकांड नहीं कर पाई, मैं नहीं कहती कि ये आवश्यक है कर्मकांडों में घुसा जाए, वो पढ़ लिख के बहुत अच्छी अच्छी शालिनी जी जैसी डायरेक्टर भी बन सकती हैं, वो सब हो सकती हैं।
नहीं, सवाल ये कि उसको रोका नहीं जाना चाहिए, उसकी स्वेच्छा है, वो बनती है तो ठीक, नहीं बनता हाँ।
तो लेकिन लेकिन वो जाना चाहती है, वो ही एग्जैक्टली मैं वो बात कर रही हूँ कि अगर वो जाना चाहती है तो उसके ऊपर कोई बंदिश नहीं है, क्योंकि ये हमारा जो देश है वो धर्मनिरपेक्ष देश है।
हम्म जाना चाहती है तो नहीं रोका जाना चाहिए। हम्म।
यहाँ सब तरह की आपको स्वतंत्रता, आज़ादी है और अपने अपने धर्म को मानने की भी आज़ादी है उसमें शामिल। तो जिसका मन करता है वो जाए, लेकिन कोई इस तरह से प्रतिबंध लगाए कि तुम ये नहीं कर सकती, तुम वो नहीं कर सकती, तो मुझे लगता है वो सरासर अन्याय होगा और धर्म सॉरी संविधान का भी उल्लंघन होगा।
इसमें सिर्फ प्रतिबंध ही नहीं है, इसमें एक चतुराई भी है। इस पे मैं शालिनी राजवंशी जी से आ, आ, उनका वक्तव्य चाहूँगी। चतुराई ये है कि जब महिलाओं ने वहाँ जाने की ठान ली और उसको लेकर हर तरह की जद्दोजहद कर ली और हार मान गई, उसके हार नहीं मानी, उन्होंने हार ना मानते हुए बल्कि मुख्यमंत्री को वहाँ पर अप्रोच किया, तो मुख्यमंत्री जी ने कहा मंदिर से कि ट्रस्ट से कि कम से कम आप वार्तालाप तो करें। इसमें एक चीज़ मैं और जोड़ना चाहूँगी कि पंडित श्री रविशंकर जी, श्री श्री रविशंकर जी से भी इस पर मंदिर ट्रस्ट ने संपर्क किया था और जब रविशंकर जी ने क्या बोला वो भी सुनकर थोड़ा अटपटा लग रहा है। उन्होंने ये कहा था कि महिला और पुरुष का धर्म में कोई भेद नहीं है, यहाँ तक तो ठीक है। अगली पंक्ति उनकी ये थी कि मंदिर ट्रस्ट ये कह रहा है कि अब क्योंकि 400 साल पुरानी ये यहाँ की पूजा है और छोटी सी जगह है, इसमें इसमें महिला पुरुष जिस तरीके से आकर पूजा करते हैं, तेल चढ़ाते हैं, मतलब इतनी लाखों की संख्या में लोग आते हैं, तो इतनी भीड़ हो जा रही है कि अब इस चीज़ को हम यहाँ पर प्रतिबंधित कर रहे हैं और पुरुष भी इस पर नहीं आएगा, तो अब महिला और पुरुष का सवाल ही ख़त्म हो जाता है। यहाँ चालाकी क्या है? यहाँ चालाकी ये है कि अब महिला वहाँ जाए ही नहीं, इसलिए पुरुषों को भी प्रतिबंधित कर रहे हैं। तो इसको आप किस नज़रिए से देख रहे हैं? क्योंकि जब इस पर बात की थी उन्होंने भूमाता ब्रिगेड ने, तो उन्होंने तृप्ति देसाई ने ये कहा कि ठीक है, हम इस पर भी राजी हो सकते हैं, लेकिन इसके लिए एक बार महिला और पुरुष दोनों को पूजा साथ करने की इजाज़त दे दें, हमें पता चल जाएगा कि हाँ आपकी मानसिकता सचमुच ये है कि हमें बराबरी का दर्जा दे रहे हैं, उसके बाद हम दोनों ही वहाँ पूजा स्थल पे नहीं जाएंगे। ये मामला अभी अभी तक वहीं अटका है, इस पर कुछ नहीं कह रहे हैं। आप क्या सोचती हैं, क्या लगता है आपको?
देखिए, मैं इसमें शनि भगवान की तरफ से कुछ बोलूँगी। शनि भगवान जो है हमारे सारे भगवानों में एक चीफ जस्टिस का औहदा रखते हैं। उनको हम मानते हैं कि वो कर्मों का जो अच्छे कर्म का अच्छा फल देते हैं, बुरे कर्मों का बुरा फल देते हैं। जब वो कोई फेवरेटिज्म नहीं ला रहे हैं, सब पार्शियलिटी नहीं कर रहे हैं कि महिलाओं को मैं कम सज़ा दूंगा और पुरुषों को ज़्यादा सज़ा दूंगा, ऐसा नहीं मानते, तो आज हम कौन होते हैं? आप मुख्यमंत्री की बात कर रहे हैं या और भी जो भी लोगों की आपने बात करी कि महिला अलग अलग उन वो अपने रूल्स बना रहे हैं, भगवान ने तो कोई भेद नहीं कर रखा है, फिर हम कौन होते हैं नए नए रूल बनाने वाले कि महिलाओं के लिए हमने अलग रूल बना दिया और पुरुषों के लिए अलग। और ये बात बोल के तो उन्होंने और भी बात अजीब कर दी कि पुरुषों को भी बंद कर दो तो इससे समानता हो जाएगी। ये कोई लॉजिक नहीं है, ये कोई बात नहीं हुई। इस बात से और भी इस बात को हम महिलाओं को एक बार आप मौका तो दो। अगर हम हम भी पूजा एक बार करना चाहते हैं, अगर महिलाएं ये प्रश्न उठा रही हैं तो इसमें इनकी कहाँ बेइज्जती हो रही है, मुझे ये समझ नहीं आ रहा। इज्जत का सवाल बना के उन्होंने ये एक नया रूल बना दिया कि पुरुष भी नहीं जाएंगे, महिलाएं भी नहीं जाएंगी, साहब ये किस्सा खत्म हो जाएगा। पर ये ये बात गले नहीं उतर रही है, छलावा है ये, मैं ये मानती हूँ, ये बहुत बड़ा हम लोगों के लिए छलावा हो रहा है कि आप ये दोनों तरफ से बैन कर दो तो शायद महिलाएं शांत हो जाएंगी।
एक छलावा है ये। हम्म हम्म।
पर ये एक बराबरी की बात है, एक सेल्फ रिस्पेक्ट की बात है, महिलाओं का सेल्फ रिस्पेक्ट है, आप उनको इस तरह से बहला नहीं सकते। हम तो पढ़े लिखे, आजकल की महिलाएं तो बहुत पढ़ लिख रही हैं, बराबर का हिस्सा पा रही हैं, बराबर से जब लॉ उनको वसीयत तक में बेटियों को आज पूरा हिस्सा दिया जा रहा है, तो ये छोटी बात है पूजा करना। तो घर में तो हम सारी पूजाएं महिलाएं करती हैं। मैं तो ये घर में, मैंने तो शुरू से देखा है, मेरी माँ ही दिया जलाती है, मेरे घर में मेरी सास जलाती है, मैं जलाती हूँ। तो फिर बाहर मंदिर में हमें मना कर दो कि आप पूजा नहीं करोगे, ये थोड़ी सी अजीब बात है।
ये नहीं, बिल्कुल ये छलावा है और इसके साथ ये एक भटकाव भी है। इसमें ये कहा जा रहा है कि आखिर ऐसा शनि मंदिर में क्या है जो महिलाएं पीछे पड़ी हैं, तो ये एक भटकाव भी है कि लोग इस मुद्दे से भटकाना चाह रहे हैं महिलाओं को। बात सिर्फ एक शनि मंदिर और एक पूजा की नहीं है, बात उस मानसिकता की है जो जगह जगह महिला को उसका भेद बताता है कि तुम पुरुषों से अलग हो। हम इस मानसिकता से पीछा छुड़ाना चाहते हैं। चर्चा अभी जारी रहेगी, कहीं मत जाइएगा, हम मिलते हैं वापस एक छोटे से ब्रेक के बाद।